दोस्तों जैसे कि आप सभी जानते हैं कि यहाँ पे भारत सरकार ने वोडाफोन आइडिया का जो कर्ज था उसको इक्विटी में कन्वर्ट करके 36 परसेंट ऑलमोस्ट 35.8 यानी 36 परसेंट का स्टेक यहाँ पे वीआई में ले लिया। इससे स्टेबिलिटी मिली दोस्तों वोडाफोन आइडिया को और कर्ज यहाँ पे ऑलमोस्ट गायब हो गया, सरकार इसके हिस्सेदार बन गई। वैसा ही दोस्तों कुछ ऑप्शन यहाँ पे टाटा टेली सर्विसेज टाटा ने भी चूज किया था, लेकिन अब दोस्तों टाटा इस बात से मुकर रहा है। टाटा ने बोला नहीं हमें ये नहीं करना, सरकार का प्रपोजल कुछ खास यहाँ पे नहीं, मतलब दोनों का शादी होने से पहले तलाक होता हुआ नजर आ रहा है। दोस्तों क्या है दोस्तों पूरी न्यूज, किस तरह से टाटा दोस्तों यहाँ पे ना बोल रहा है, क्यों इसके रीजन है, क्यों टाटा नहीं चाहता कि इसका जो कर्ज है वो इक्विटी में कन्वर्ट हो जाए, सरकार इसमें हिस्सेदारी ले ले, उसके बारे में बात करेंगे इस वीडियो में। प्लीज बने रहिए इस वीडियो के साथ अंत तक। मैं हूं आपका दोस्त नील शेखावत और आप देख रहे हैं हमारा चैनल techno neil. जैसे कि आप सभी जानते हैं सबसे पहले हमने लिए लीड किया था दोस्तों, सबसे पहले ब्रेक की थी न्यूज के भारत सरकार ने यहाँ पे जो वोडाफोन आइडिया वीआई का जो कर्ज था उसको इक्विटी में कन्वर्ट करके ऑलमोस्ट 35.8 यानी ऑलमोस्ट 36% का स्टेक यहाँ पे ले लिया। स्टेक लेने से भारत सरकार वोडाफोन आइडिया में मेजोरिटी स्टेक होल्डर बन चुका है। यस दोस्तों, वोडाफोन ग्रुप और आइडिया ग्रुप से ज्यादा स्टेक है। अब यहाँ पे सरकार कुछ भी कर सकती है, लेकिन सरकार ने क्लियर हैंड दे रखा कि हम सिर्फ और सिर्फ सपोर्ट कर रहे हैं वोडाफोन आइडिया को। वैसा ही दोस्तों एक ऑप्शन यहाँ पे टाटा टेली सर्विसेज को भी दिया गया था और उसने एक्सेप्ट कर लिया था कि यस टाटा टेली सर्विस में भी हजारों करोड़ का कर्ज था। उसने बोला कि ठीक है हमारे कर्ज को आप इक्विटी में कन्वर्ट कर लीजिए, शेयर आप ले लीजिए, कोई टेंशन नहीं। लेकिन अब दोस्तों यहाँ पे टाटा टेलीसर्विस का कल एक तारीख को यहाँ पे मीटिंग हुई बोर्ड ऑफ मेंबर्स की, उन्होंने बोला कि नहीं, जो सरकार का प्रपोजल है वो हमें फिलहाल ठीक नहीं लग रहा है। क्या है दोस्तों पूरी रेट उसको देखेंगे, देख सकते हैं टाटा टेलीसर्विसेज महा withdraws government equity conversion plan, जो गवर्नमेंट का इक्विटी कन्वर्जन प्लान था उसको विड्रॉ कर लिया, वो उन्होंने वापस ले लिया कि नहीं हमें ये ऑप्शन देना ही नहीं। यहाँ पे टाटा टेलीसर्विसेज महाराष्ट्र की बात चली, TTML has decided not to convert its accrued interest on deferred AGR into government equity. जो हमारा एजीआर का कर्ज है ना उसे हम यहाँ पे इक्विटी में कन्वर्ट नहीं करना चाहते हैं। Saying the amount to be converted 195 crore, एक सौ पंचानवे करोड़ यहाँ पे हो रहा है सरकार के हिसाब से, as per the government calculation much lesser than it estimated eight eight fifty crore. इन्होंने खुद ने सोचा था टाटा टेली सर्विसेज ने कि साढ़े आठ सौ करोड़ समथिंग के हमारा जो कर्ज है उसको इक्विटी में कन्वर्ट करके हिस्सा दे देंगे, लेकिन सरकार की कैलकुलेशन सिर्फ यहाँ पे 195 करोड़ है, जो बहुत कम यहाँ पे। As the interest amount eligible conversions at lesser is expected calculations by the company. Board of director यहाँ पे बता रहे हैं कि जो हमने सोचा था उससे बहुत कम है। कहा हमने साढ़े आठ सौ करोड़ सोचा था और इससे तो 195 करोड़ ही समथिंग ये कन्वर्ट करने चाहते हैं। इसलिए दोस्तों उन्होंने बोल दिया कि हम यहाँ पे इस चीज को, क्योंकि एक फरवरी को यहाँ पे इनकी मीटिंग हुई थी बोर्ड ऑफ मेंबर्स की, उन्होंने बोल दिया कि हम फिलहाल ये ऑप्शन नहीं ले रहे हैं, विड्रॉ कर रहे हैं ये वाली चीज, क्योंकि सिर्फ 9.5% ही है समथिंग यहाँ पे बात की जा रही है कि हम साढ़े आठ सौ, साढ़े आठ सौ करोड़ की यहाँ पे हम हमारे कर्ज को यहाँ पे इक्विटी में देके साढ़े नौ परसेंट का स्टेक सरकार को देना चाहते थे, लेकिन ऐसा नहीं हो रहा है। यहाँ पे सरकार सिर्फ और सिर्फ सिर्फ और सिर्फ यहाँ पे करोड़ समथिंग यहाँ पे 195 करोड़ का यहाँ पे इक्विटी जो है उसको यहाँ पे कन्वर्ट करना चाहती है, कर्ज को इक्विटी में कन्वर्ट करना चाहती है। तो सो बात की बात है फिलहाल दोस्तों यहाँ पे वोडाफोन आइडिया जैसा यहाँ पे सही तो नहीं हो रहा सब कुछ। टाटा को ऐसा लग रहा है कि सरकार यहाँ पे, क्योंकि ये चीज अभी निकल के आ रही है कि साढ़े आठ सौ करोड़ की इनकी एक्सपेक्टेशन थी कि साढ़े आठ सौ करोड़ का जो कर्ज है उसको इक्विटी में कन्वर्ट करके ऑलमोस्ट हम साढ़े नौ परसेंट का स्टेक सरकार को दे देंगे, लेकिन यहाँ पे सरकार सिर्फ और सिर्फ यहाँ पे 195 करोड़ के कर्ज को ही इक्विटी में कन्वर्ट करना चाहती है, बाकी पैसा तो देना है। तो कंपनी का दावा यह है कि ये तो बहुत कम है, इससे बेटर तो हम इसको करते ही नहीं है, हम देखा जाएगा बात की चीज बात है। तो फिलहाल दोस्तों फिलहाल टाटा और गवर्नमेंट के बीच में जो मर्जर होने वाला था, मतलब जो टाटा के कर्ज को यहाँ पे इक्विटी में कन्वर्ट करके सरकार जो हिस्सेदारी लेने वाली थी वो फिलहाल होता हुआ नजर नहीं आ रहा है। टाटा ने क्लियर ना बोल दिया है। तो ये थी सबसे बड़ी अपडेट कि वीआई तो मान गया, टाटा फिलहाल नहीं मान रहा है इस मर्जर के लिए। फ्रेंड्स वीडियो को अच्छा लगा, इन्फॉर्मेटिव लगा, थम्स अप जो देना आपके भाई का चैनल है, इस वीडियो को शेयर कर दीजिए सारे दोस्तों के साथ, उन्हें डेफिनेट चला गया। पहली बार हमारे चैनल पे, पहली बार हमारे वीडियो देख रहे हैं, मुझे देख रहे हैं, इस लाल कलर के बटन को जल्दी से दबा के हमारे वीआईपी मेंबर बन जाइए, क्योंकि हम दो लाख सब्सक्राइबर के पास पहुंचने वाले हैं। तो जल्दी से दबा दीजिए। इसके पास देखिएगा घंटे का बटन, उसको भी जो दबा देना, उसको दबाने से जब भी मैं नया वीडियो मेरे चैनल पर अपलोड करूंगा आप देख सकेंगे मेरा नया वीडियो। तो प्लीज घंटे के बटन को तो जोर दबा देना। और इस वीडियो को अगर आप फेसबुक पर देख रहे हैं तो लाइक और शेयर के साथ साथ हमारे फेसबुक पेज को फॉलो कर लेना, क्योंकि उससे हमें मोटिवेशन मिलता है। हमारे मोटिवेशन के लिए हमारे फेसबुक पेज को फॉलो करिए। आज के लिए इतना ही, फिर मिलेंगे एक नए वीडियो के साथ एक नई बड़ी अपडेट के साथ। आपके watch care, always keep smiling.